हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बात करने वाले हैं कि क्या Doctor Strange in the Multiverse of Madness में वांडा ही मेन विलेन होने वाली है? क्योंकि यार अब धीरे धीरे डॉक्टर स्ट्रेंज 2 को लेकर भी बहुत सारे र्यूमर्स और लीक्स आना चालू हो गए हैं और मेजर लीक्स यही इशारा भी कर रही है कि वांडा ही मेन विलेन होगी इस मूवी की। अब दोस्तों देखो, शुरुआत में तो यही बोला जा रहा था कि इस मूवी का मेन विलेन शुमा गोराथ होने वाला है, लेकिन अब कुछ र्यूमर्स और लीक्स के मुताबिक शुमा गोराथ जो कुछ भी करेगा वो वांडा के कहने पे ही करेगा, क्योंकि वांडा बुक ऑफ़ डार्कहोल्ड की मदद से उसको अपने बस में कर लेगी। वैसे दोस्तों इस मूवी के सारे लीक्स के बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा। तो अगर आपको स्पॉइलर से डर नहीं लगता तो उस वीडियो को आप लोग जाकर ज़रूर देख लेना। तो दोस्तों अब हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि अगर वांडा ही इस मूवी की मेन विलेन है तो वो आखिर ऐसा क्यों कर रही है? आखिर इसका कोई लॉजिकल रीजन भी तो होना चाहिए कि आखिर वो विलेन कैसे बनेगी। ऐसी क्या मजबूरी आएगी उसके सामने जो उसको डॉक्टर स्ट्रेंज से लड़ने पे मजबूर कर देगी? तो यार इसका एक लॉजिकल रीजन है उसके बच्चे, यानी कि बिली और टॉमी। अब दोस्तों अगर आप में से कुछ लोगों को नहीं पता कि बिली और टॉमी कौन है तो ये जानने के लिए आपको वांडा विजन की सीरीज़ देखनी पड़ेगी। लेकिन फिर भी चलो मैं थोड़ा सा शॉर्ट में आप लोगों को बता देता हूँ। तो वांडा विजन की सीरीज़ में वांडा वेस्ट व्यू शहर को अपने मैजिक से अपने कंट्रोल में कर लेती है। एक तरह से आप ये मान सकते हो कि उस शहर को वो एक फेक रियलिटी में बदल देती है और वो एक ऐसी रियलिटी है जहाँ वही होता है जो कि वांडा चाहती है और उस रियलिटी में वो विजन को भी ज़िंदा कर देती है जो कि असल में इन्फिनिटी वॉर में मर चुका था। लेकिन इस नई रियलिटी में विजन दोबारा से ज़िंदा हो जाता है, लेकिन उसे कुछ भी पता नहीं होता कि आखिर ये सब क्या हो रहा है। और इस सीरीज़ के बीच बीच में विजन को ऐसा भी बहुत बार लगता है कि वो एक झूठी ज़िंदगी जी रहा है। लेकिन किसी तरह वांडा उसे इन सब चीज़ों से भटका देती है और खुशी खुशी उसके साथ अपनी एक नई रियलिटी में रहने लगती है। और फिर बाद में उस खुशी के दो परिणाम पैदा होते हैं जो कि होते हैं बिली और टॉमी, जो कि असल ज़िंदगी में तो एग्जिस्ट नहीं करते, लेकिन वांडा के उस नई रियलिटी में एग्जिस्ट करते हैं। और जब इस सीरीज़ के आखिर में वो रियलिटी फाइनली खत्म हो जाती है तो फिर विजन के साथ साथ बिली और टॉमी भी हमेशा के लिए खत्म हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों, वांडा विजन के पोस्ट क्रेडिट सीन में वांडा को अपने बच्चों की आवाज़ें सुनाई देती है। लेकिन यार, अब वो आवाज़ें वांडा की रियलिटी से तो आ नहीं सकती, क्योंकि वो रियलिटी तो अब खत्म हो चुकी है। और एमसीयू के यूनिवर्स में तो बिली और टॉमी एग्जिस्ट ही नहीं करते। तो फिर आखिर वो आवाज़ें आई कहाँ से? तो इसका जवाब है कि वो आवाज़ें आई थी किसी और यूनिवर्स से, क्योंकि यार पूरे मल्टीवर्स में कोई ना कोई तो ऐसा यूनिवर्स होगा ही जहाँ बिली और टॉमी एक्चुअली में एग्जिस्ट करते होंगे। तो यार अब जब वांडा को पता चल ही गया है कि किसी ना किसी यूनिवर्स में उसके बच्चे एग्जिस्ट करते हैं तो फिर अब तो वो अपने बच्चों को पाने की कोशिश करेगी ही, क्योंकि यार वो एक माँ है और एक माँ अपने बच्चों के लिए कुछ भी कर सकती है, विलन भी बन सकती है, जो कि वो बनेगी। और दोस्तों अपने बच्चों को पाने के लिए वांडा ऐसा बीच में से मल्टीवर्स को फाड़ेगी कि डॉक्टर स्ट्रेंज की तो बैंड ही बच जाएगी। और जिस यूनिवर्स में एक्चुअली बिली और टॉमी एग्जिस्ट करते हैं वहाँ जाएगी और उनको एमसीयू के यूनिवर्स में लाने की कोशिश करेगी। लेकिन बिली और टॉमी को एमसीयू में लाने के लिए उसको ज़रूरत पड़ेगी अमेरिका शावेज की, क्योंकि अमेरिका शावेज दूसरे रियलिटीज के पोर्टल्स को भी खोल सकती है। और दोस्तों मल्टीवर्स ऑफ़ मैडनेस के लीक्स में भी ऐसा कहा गया है कि वांडा अमेरिका शावेज की जान के पीछे पड़ी रहेगी ताकि वो उसके पावर्स को एब्जॉर्ब कर पाए। लेकिन दोस्तों उन्हीं लीक्स में यह भी बताया गया है कि जिस यूनिवर्स में रियल बिली और टॉमी एग्जिस्ट करते हैं, वो वांडा के ही एक वेरिएंट के बच्चे हैं जो कि एक नॉर्मल इंसान होगी।
लेकिन यार यहाँ आपके मन में ये भी सवाल उठ रहा होगा कि वांडा तो एक नेक्सस बीइंग है तो फिर उसकी कोई वेरिएंट कैसे हो सकती है? वांडा को तो सिर्फ़ एमसीयू में ही एग्जिस्ट करना चाहिए। और दोस्तों यही सवाल लोगों के मन में तब भी आया था जब what if के एपिसोड्स में वांडा को भी दिखा दिया गया था। अब यार वैसे तो इसका एग्जैक्ट रीजन क्या है ये अभी तो बताना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि वांडा कोई नेक्सस बीइंग नहीं है, बल्कि स्कारलेट विच एक नेक्सस बीइंग है। आसान भाषा में कहूँ तो वांडा के जो वेरिएंट्स है वो तो एग्जिस्ट करते हैं हर यूनिवर्स में, लेकिन दूसरे यूनिवर्सेस में जितने भी वांडा के वेरिएंट्स होंगे, उनमें से कोई भी स्कारलेट विच नहीं बनेगी। तो यार इसलिए टेक्निकली हम ये कह सकते हैं कि स्कारलेट विच एक नेक्सस बीइंग है और उसके डिफरेंट वेरिएंट्स एग्जिस्ट नहीं कर सकते, लेकिन वहीं वांडा के वेरिएंट्स एग्जिस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों I think कि जो मैं आपको समझाना चाहता था वो आपको समझ आ चुका होगा, लेकिन यार फिर भी मैं ये बात पूरे कंफर्मेशन के साथ तो नहीं कह सकता, क्योंकि भाई ये जो केविन चाचा है ना, वो उल्टी खोपड़ी के आदमी है, वो कब क्या क्यों और कैसे कर दे उसका किसी को भी कोई आइडिया नहीं हो सकता। तो इसलिए फ़िलहाल इस बात को एक थियरी की तरह ही समझो। तो दोस्तों अब इन सारे लीक्स में ये तो कंफर्म हो गया है कि Doctor Strange in the Multiverse of Madness में वांडा ही मेन विलेन होने वाली है, और वो विलेन कैसे बनेगी उसके बारे में भी मैंने अपनी थियरी दे ही दी है। बाकी आप सबकी इस बारे में क्या राय है ये मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। तो यार बस आज के लिए इतना ही। जाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।